27 जन्वरी से शुरू होने वाली गंगा यात्रा की तयारियों का जायजा लेने प्रभारी मंत्री कपिल देव अगरवाल बिजनौर पहुचे कपिल देव अगरवाल ने बैराज और सबलगड गंगा छेत्र के इलाकों का निरिक्षण किया बिजनौर की सबलगड से गंगा यात्रा को हरी जोंगी दिखाएंगे साथी कपिल देव अगरवाल ने बताया कि यह गंगा यात्रा दो चरणों में रखी गई है जो 27 जन्वरी को गंगा यात्रा बिजनौर से शुरू होकर कानपूर तक जाएगी वहीं दूसरी यात्रा बल बता दें कि गंगा यात्रा को लेकर जिले का प्रश्रासन पूरी तरह से मुस्तायद है जिसके चलते युदस्तर पर सौंदर्य करण का काम किया जा रहा है वहीं सिचाई विभाग किसानों वा दबंगों के कबजे से गंगा की अवयाज जमीनों को मुक्त कराने में जुटा हुआ है साथ एकारिक्रम के माद्रम से जिन जिन जन पदों और गाउं से होकर गंगा गुजरती है तरह में उनकों गेंगा हमारे साथ एप्रती रहेगे और साही जनता को सबस्क्राइब करने कर हैं जो प्रेल की जनता है ऑचे की जनता यह संकल बले कि गंगा में किसी भी पतार गी यह शुद्धी हम लोग नड़ा और हमारी पुली सेमेदारी है कि गंदा को पूर्थ रखनेगी एसा लोगों मोटिविशन करने काम जाबरू करने का यह गंदा कर इसका लिए इसका लिए इसका लिए जड़ी मेर के जड़ी आई महां से या सब्दबर जबाराज तक जहां ज